मॉलिक्लर और्बिटल चुरी अब बेटा कल आमने बहुत सारी बाते बताया था जैसे एकॉर्डिंग टू भी बीटी एटम अपने एक्जिस्टेंस को लूज नहीं करते हैं मॉलिक्यूल बनने के बाद लेकिन मॉलिक्लर मॉलिक्लर और्बिटल स्यूरी के अगॉर्डिंग जब देखो गए तो मॉलिक्यूल बंते हैं व अपने एक्जिस्टेंस पूरे तरीके से लॉस कर देते हैं पिर बच्चो जैसे ऑक्सीजन मॉलिक्यूल आ रहा था डाया मेग्नेटिक एकॉडिंग टू भीबीटी बड़ जब पैरा मेग्नेटिक नेचर चेक किया गया तो यह परमेगणिटिक है अगे बता हैं कि बॉंड दर के वारे में भी बी टी कुछ नहीं बताए था लेकिन यहां बॉंड आपडर के बारे में पढ़ेंगे दूसरी बास रहे हैं यह जो मॉलेकल और बिटल। पढ़ना आप तो ट्वेंटी इलेक्ट्रोन कंटेंड करने वाले मॉलेक्यूल के लिए पढ़ना है जिस में मेक्सिमम से मेक्सिमम 20 इसके ज्यादा ना यह बात अब ध्यांद दूसरी बादए जमोर garlic हो सकता है और हेट्रो बहुत व्होता है मतलब दो एंटम सेम भी हो सकता है आपस्मनों दिपरेंट भी जलता है इसके बाद वंने बताया था बेटा कि जब एक आटम कि दूसरे अटम से कम्बाइन करेगा एक दूसरे के तरफ पहले वह अप्रोच करेगा एक दूसरे के तरफ जब यह जाएगा ना यह किसी ना किसी एक्सिस पर जाएगा इस इस कॉल इंटर निखेर एक्सिस ठीक है और बेटा जब यह दूसरे के पास करेंगे तो एकरमिक और जैसे होता है ना को अपस में करेंगे अफ्ट में वाला दूसरे अटम के बाद करेंगा यह जो आप देखर दी सिन्हां को में इनके कॉम्बिनेशन के बाद क्या बनेगा और जो मॉलिक्लर और विटल का टाइप है वह सिगमा प्रेविटा प्रेविटा डेल्टा इस तरीके से एक हो गया सिगमा ना दूसरा हो गया प्रेविटा डेल्टा पर हमने आपको बताया था कि बेटे हमें पढ़ना है हमारे काम के लिए सिगमा और पाई के बारे में ओके ना अब बिटा सिगमा कब बनेगा और पाई कब बनेगा तो याद रखिएगा कि जब अप्रोछ करेंगे और अप्रोच करते वार जिन अटमिक औरबिटल का कॉंबिनेशन एक्सिस के ऊपर होगा हो नहीं वो आपको सिग्मा टाइप का मॉलिक्लर और बेटा और जिनका कॉंबिनेशन एबब और बिलो इंटर निकुलर एक्सिस होगा, यह आपको देगा ता पाई टैप आप मॉलिक्लोर जैसे सीगमा बाइल बनता था न, एक्सियल ओपर लापिंग से अप्सक्राइब बच्चों एक आगे की बात ये ई कि जो एटॉमीक और बिटल है ना अगर इधर से माझन लोक्ट दो है टॉमीक और बिटल कमबाइन कर रहे हैं कि अ कि अ कर डॉबडन और अकर्बिटल कमबाइन कर रहे है तो जब बैटाद 2 atomic orbital combine करता है न तो rule है कि जितने atomic orbital combine करेंगे नंबर वाइज और एक साथ 2 atomic orbital combination होता है तो 2 molecular orbital ही बनेगा एक को बोलेंगे bonding बड़िवाल में तुमलेक्टेरों पर्डेश बॉलेक्टेश सजस्य हो है नियुक्ति TV है युख होता है एक एक टॉमिक और बिटल यह गया हमारा कंसेट यह गया हमारा क्राइटेरिया इस इस प्राइटेरिया को आप जान लगा जाए चीकर है कि समझें क्या कि कि इस तरीक है तो भई वह लिए मों नीचे चला गया कि एवी आ ऊपर जो लागया है स्परीका से थ्जैट दिंग वांडिंग मोली लुट अर्बिटल अब आपको मैं आगे लेके जाओ हमने बताया था कि बी एमों का एनरजी ज्यादा और इसके बाद एक इंपोर्टेंट बात अबिटा कि जैसे एक अटामिक ऑर्बिटल मैक्सिमम दो इलेक्ट्रोन रखता है विद अपोजिट स्पीन बस उसी तरीके से जो मॉलेक्टिलर ऑर्बिटल है ये भी मैक्सिमम टू इलेक्ट्रोन रखेगा मैक्सिमम टू इलेक्ट्रोन विद अपोजिट स्पीन से जी ये चीज़ आप दिया नत्यूत अब इटा आगे चलता हूं कि मैक्सिमम कंटेंट्टू लेक्ट्रोन विद अपोजिट इस्पीन चलिए जरा आगे बढ़ जाए और आगे ये बात बता दूंगर आपको फिटाइब से को हमको ट्वेंटी इलेक्ट्रों का ही डिस्टिग्यूशन दह्याइं इस तरीक से 20 लेक्ट्रों के लिए मैका कितक नौरबिकल की मतलब हमको नला भीलत Like लिए बात करना है है थे को जैन और्बिटल का बात करने अब जो टेन और्बिटल है यह आपको ध्यान रखते हैं ज्यादा ध्यान नहीं रखते हैं अब आगे आता इलेक्ट्रोनिक कॉन्फिग्रेशन का प्रिवियस लेक्चर में इस सारा चीछ पढ़ा चुक हूं पुरे डीटेल में तो बेटा जैसे आप किसी एक्टम का इलेक्ट्रोनिक ओंफिग्रेशन लिखते हो ना और यहां पर आप एक्ट्रोन का डिस्टिब्यूशन करते हो कि इलेक्ट्रोन का डिस्टिबूशन करते हो चीगे अर्बिटल वाइस एलेक्ट्रोन का डिस्टिबूशन आप करते हो चीगे और जब आप इलेक्ट्रोन का डिस्टिबूशन करते हो चीगे इस-पिद्षट मिजब आप लेक्ट्रोन डिस्टिबूशन करते हो और एकॉर्डिंट्रोन में प्रिंसिपल कि को हैं प्रिंसिपल गेल रशी अलुक्षा को लेक्ट्रोन आप फ्रिक्रोन पहले बंदन्ते हैं liken बाद में आप हाइयर एनरजी वाले पर भरते हो बोलता है कि इकवल एनरजी वाले और बिटल में पैरलल स्पीन में एक प्रॉन भरो बाद में अपोजिटी स्पीन वाले मतलब बाद में आप एरिंग कराई है अब इसके बाद प्रिंसिपल सरवाटी पॉली इसक्लूजन प्रिंसिपल है कि भाई एक और बिटल में दो इलेक्ट्रोनिक प्रिंसिपल बेटा जब आप मॉलिक्यूल में जाकर आप इलेक्ट्रोनिक कॉन्फिग्रेशन लिखोगे तो यहाँ भी अबोव प्रिंसिपल होन्सरूल ऑल इसक्लूजन प्रिंसिपल करेंगे पर बेटा मॉलिक्यूल के केस में जो मॉलिक्यूलर और्बिटल है उनकी एनर्जी बेटा एनर्जी हम डिसाइड नहीं कर सके ओके एन प्लस एल रूल लगा के हम एनर्जी डिसाइड नहीं करेगे तो यह एनर्जी कैसे डिसाइड होगा कि एक्सपेरिमेंटली स्पेक्ट्रोस्कोपिक मेथड है केमेस्ट्री में स्पेक्ट्रोस्कोपिक मेथड के थूँ एक्सपेरिमेंटली बेटा यह जो टेन और्बिटल है ना टेन और्बिटल पंसा molecular orbital उनके energy का sequence beside करेंगे और जो sequence होगा उसको आपको याद करना पड़ेगा समझे मेरी बाद remember और जब भी आपको याद हो जाएगा ना बेटा हो जाएगा problem आपका और कुछ करना नहीं बस मुश्किल से मुश्किल कितना और बीटल आपको याद रखना है और कुछ करना नहीं समझ गए यहां तक कल पड़ाया थे उसके बाद एक बात और बताया था कि जब भी atomic orbital combine करेंगे ना तो यह LCAO pattern को follow करते हैं what is meaning of LCAO linear combination of atomic orbital तो यह atomic orbital जो है ना जब combine करते हैं LCAO pattern का follow करते हैं मेरे प्यारे बच्चों atomic orbital combined in which manner LCAO manner linear combination of atomic orbital manner ठीक है तो यहां तक में अगर कोई डाउट है तो पूछो और अगर कोई अगर नहीं कोई डाउट है इसके आगे अब हम लोग पढ़ेंगे एब्रीवां पढ़ रिप्लाइक और बैटा करेंगे कि सारे बच्च रिप्लाइक करिये हैं कि जी बैटा अभी तक तो हमने रिवीजन करवाया है जो कल पढ़ाया उस बात कर अब आगे आपको नया पढ़ाऊगा इस लाइए कि याई कि याई कि चलो ठीक अब आगे चलते बेटाब लो कि एल सी एओ कि लीनियर कि लीनियर कि लीनियर अच्टामशन आठ्ट्व को प्रच आखेंगेंजमिलिग्यू जान इच्ट्विकल्स कि आगे आखेंगे श्री जान के आखेंगे ठीक्ट्विकल्ट्ट्विकल्डशन औरन इस थाखेंगे कि एल्सी एओ कि योगे बिटा लीनियार कि पॉंबिनेशन ओफ कि एटॉमिक और बिटर अब बिटा यह एल्सी हो क्या उसके ज़र समझे जैसे माल लीजिए कि दो आटॉमिक और बिटल हम ले रहे हैं चीक है कि यह ले बिटा टू कि आटॉमिक और बिटल कि जो आपस में कम्बाइन करें द्यान सुनना दम बातों को द्यान सुनना तू अटॉमिक और बिटल हम ले रहे बिटा जो कम्बाइन करने वाले एक का नाम है ए एंड दूसरे का नाम है भी आप ऐसा समझ लो कि जो भी आटॉमिक और बिटल कम्बाइन करते हैं वो कभी भी सेम आटम के नहीं होते बिटा वो दो डिफरेंट आटम के जिन दो डिफरेंट आटम के बीच में मॉलीक्यूल बन रहा है उन्हीं दो एकमिक उन्हीं दो ठीक है यह बात हो गया अब बिटा आपको पता है ना और बिटल नाम का कोई चीज नहीं होता है जो इलेक्ट्राउं क्लाउड ट्रीडी में एक्जिस्ट करता है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं और बिटल एंड बिएब लाइक वेवेब लिए बिटा यह जो ए है और इसके वेब को हमने साई ऐसे दिखाया और बी के वेब को हमने साई बी से दिखाया एक वेवेटा लाइक साई ए दूसरा वेब है लाइक साई भी ठीक है समझरों मेरी बाद यह क्या क्यों समझ लो साई आपको पता है ना इस अभी फंक्सान इस कंटीनिवाज डिफ्रेंसियबल बट मिनिंगलेस बताये थे एंड साई स्क्वेर गीव इंफॉर्मेशन अबॉड इलेक्ट्रोन डेंसिटी इव इन फॉर्मेशन अबॉर्बिटल याद होगा आपको यह साई है बिटा और यह साई भी है अब बिटा बाद यह साई एंड साई भी कंबाइन करेंगे दूसरे से अब यह जो कॉंबिनेशन है ना यह जो दो वेब का कॉंबिनेशन है इसी कॉंब बोलते हैं LCAO linear combination of atomic orbital इसी कॉंब क्या बोलते हैं LCAO linear combination of atomic orbital और कुछ भी नहीं है यह हो गया हमारा LCAO और कि दो भी हो जो है तो है यह जो आधिटा प्रसाइब्स से जब गन्मांड करेंगा एंड बें में कुंद केंड सब्सक्राइब करेंगे लिनियर कॉंबिनेशन आप याद रखो यह बिहेव करेगा लाइक वेव कैसे वह मैं आपको दिखाऊंगा बताऊंगा समझाऊंगा ठीक है यह बात आप समझ लो अब कंसे बताऊं कि विटा हमारा दो तरीके का इंटरफेरेंस होता है एक होता है कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस दूसरा होता डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस चीके समझ रहे हो एक होके कौंसा बेटा आपका कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस और दूसरा हो गया हमारा इस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस थीक है सर अब यह जो और डिस्टूक्टीव इंटरफरेंस है वह हम कैसे सोचेंगे याद रखिएगा जब दो वेब आपस में कंबाइन करेंगे ना किसट कॉंबिनेशन को हम बोलते हैं कॉंस्टॉक्टीव इंटरफरेंस और जब दो वेब इसको हम बोलेंगे destructive interference के नीन समझ रहोगो एक दूसरे में वेब कम्बाइन कर जा रहा है और कम्बाइन करके electron density को बढ़ा देगा कि इसको बोलते वेक्ट हम constructive interference लेकिन दूसरा यह है कि साई में माइनस हो गया साई भी इसको हम बोलते हैं डिस्टर्प्टिव इंटर्फरेंस ठीक है इसको हम क्या बोलते हैं डिस्टर्प्टिव इटर्फरेंस ठीक है योग यहारा साई ए और साई भी साइय हमारा और साइबी जब एक दुसरे माइनस होगा न बड़े वेब इसको डिस्ट्रक्टिव इंटर्फरेंस बोलें और यह इंटर्फरेंस वह बिटा अकन्स्ट्रक्टिम मतब समझ रहे हो अग्या बढ़ रहा है कि देगे यह जो आना साइए और साइबी जो पॉंबिनीशन ने इसी को बहुत ने साइए म ओ मॉलेक्लिल ओर्बिटल यह भी होगा साइए मो फिके यह भी स्टॉशक्रुक्टिव इंटर पेरंट इसे मॉलेक्लर अर्बिटल बनेगा उसको हम बॉंडिंग बोलेंगे बोन्डिंग मोलीख कि झा कि बंडिंग मोल्अ और जो डिस्ट्सक्रप्टिव इंटरकेरेंस सें बने गारे गे एंटी बोढंडिमल क्यूंट को तो यह शुद्राना चीज मॉल्डियर जू section गूला है रोव रैसा मॉलेख चाइब को बने मैं तौब आफेगे इए डीए मो एंटी बॉन्डिंग नाऌ थीक में यह बात हैं यह क्रेटेरिया को अपने द्याने के इदर से आंके साई यह आगा इदर से यह साइए उदर से यह क्या आप इस रहती है यह चीजें हमारा यह इसको आप द्यान में पुल्विला के ऐसे लिखना है कि था यह प्लस माइनस साइब विफ तक प्यां साई-टो अब इसी को दो पार्ट में डिवाइड करेंगें साई बी एमो बांडिंग मॉलकुल अर्बिटर साई ए बी एमो एंटी बांडिंग मॉलकुल अर्बिटर बी में साई ए प्लस साई बी भी मैं ना एडर अप्लीं आड़ेकं साई साइब कि अधुक्रण होगे और द्याइब यह आए यह हमारा इंटर यह को एक हो गया हमारा कन्स्रक्टिव इंटरफेरंस दूसरा हो गया हमारा डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरंस चीज है यहां था एक इंटरफेरंस हो गया दूसरा डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरंस बीड़ेंगे इसके हिसाब से हम आगे बढ़ेंगे और इसके बाद बेटा हम आगे जाएंगे तो यह होगे हमारा कंसप्डियों के क्राइटेरिया तो यहां तक किलिए रहे है सभी को बेटे प्यारे बैचो प्लीज रिप्लाइ में यह जो एमोटी बहुत कॉम्प्लिकेटेड थियोरी है मैं आपको प्लाइम बेला है इसके समझा रहा हूँ पर आप रिप्लाइ करते जो फट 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 सारे बच्चे क्याना तक क्लिए रहे सभी को और क्याक drowned बता है मैं हूब må्ष तक किलिए रहे सब्यद input क्यां燥 प्लाइम हूब व्लाइम प्लाइम रस्वप। इस दिए थीख है एक हो गया हमारा बी बी एमो यहां सिधा लिखेंगे it is formed by constructive interference of waves इसमें लिखेंगे अच्छा यहां पे चीज और हम लिखेंगे बेटा कि इट हैज लोवर एनरजी इट हैज लोवर एनरजी एनरजी और मोरे स्टैबिलिटी इस कॉंपेर टु आटोमिक अर्बिटल है तो जो बॉंडिंग मॉलिकुलर अर्बिटल है उसके एनरजी कम होगा और स्टैबिलिटी ज्यादा होगा पॉंपेर टु बेटा अटोमिक अर्बिटल है तो यह चीज हो गया हमारे अब उसके बाद है विटा कि जब आप बी एमों में जाते हो ना तो आप यहां देखी बेटा बी एमों में क्या हो रहा है साई ए और साई अधे हो रहा है और साई एक्रों डेंसिटी कैंने चाहिए डेन सब्सक्राइटाट हो रहा होगा बिटीविन टू निकलिया जिनके इंक्रीजेज इनक्रीजेज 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 इनक्री विटमीन दू नुक्लिया तू नुक्लिय विटमीन दूनी किले दू जू नुक्लिय दू तू विच चैबलीटी नुक्रीजेड बुट विच इस्टैबलीटी इंक्रीजेड यहीज आप द्यान रखीगा यहां पर बेटा इलेक्रों डेंसेटी बढ़ जाता है बिट्वीन टू निकुलिया ठीके यह चीज आप द्याना में उसकी बाद और बेटा कि जो इलेक्रों डेंसेटी बीमो में रहेगा ना वह ज्यादा अट्रेक्शन एक्सप्रियेंस करता है इसमें पॉइंट और है कि इ इसमें पॉइंट अबटा कि इत कंतें में और में नोट इट कंतें में और में नोट राव नोट अब नोट इके है इट कंटेन में और में नॉट हैब नोड तो यह चीज है हमारा यह कंसेप्ट है हमारा इस बात को आप द्यान रखो इट कंटेन में और में नॉट है नोड मतलब यह नोड कंटेन कर भी सकता है और कान देल नहीं भी कर सकता यह चीजह है ऑ और में अफ्टेल कर सकता है ज्रीजे आप द्याद रखना नोट मिंस वाड़ याद है न वे क्रोबेबिलिटी लेड़ीटें इर्ट पार्पेटाब कर सकता है यह दिया कि देल कि कि जो molecular orbital होंगे bonding type के उसमें node हो भी सकता है और node नहीं भी हो सकता अब जरा समझो मेरे प्यारे बच्चो जैसे मालों आपने एक वेव दिखाया ऐसा और दूसरा वेव दिखाया ऐसा वेव तो पता ही होगा और जैसा direction है इस वेव का तो वैसा ही direction है इस वेव का भी यह दोनों को जब आप add करोगे यहां से यहां के height को amplitude बोलते बेटा तो concept देखो जैसे यह इदर ऐसे को जा रहा है वैसे यह भी इदर ऐसे को जा रहा है तो जब same direction वाले वेव आपस में combine हो जाते हैं तो यह हो गया मारा constructive interference मेरे प्यारे बच्चो इसके वज़ा से क्या होगा यह दोनों वेव मिलके और बड़ा वेव बनाएगा ऐसा जिसका amplitude और हाई हो जाएगा तो यह हो गया बटा कौन सा साई B M O and this is represent what साई A और यह क्या बटा साई B साई B M O is equal to साई साई A B M O और साई B M O यह हो गया अब अगर इदर आप देखो साई B M O साई A प्लस साई B बेटा आपको याद होगा हमने बोला था साई इस मिनिंगलेस only gives information about continuity differentiability ठीक है बट no other meaning ठीक है continuous है differentiable है साब है लेकिन इसका कोई और meaning नहीं है चीक है ना यह चीज़ आप ध्यान दखो साई जो B M O है बोही हो गया बिटा अगर हम ऐसे कर दें यहां इस तरीके से और यहां से कर दें squaring both side साई बी एम ओ का square साई यह प्लस साई B का क्या हो जाएगा square साई B M O का square जो है साई A का square साई B का square 2 साई A साई B अब आप देखो बेटा इस रिप्रेजेंट इलेक्रों देंसिटी ऑफ और्बिटल A इस रिप्रेजेंट इलेक्रों देंसिटी ऑर्बिटल B तो आप बेटा अगर इंडिविज्वाली आप एड करना चाहते हो इलेक्रों देंसिटी और A और B को वह भी आप आड करके देख सकते हैं और यहां को क्लियन दीक रहा है कि यहां पर क्या हो गया कि साइ द्यान रखिए यह जो है मारा साइस स्क्वेर ए साइस स्क्वेर भी और टू टाइमस साइस आई भी साइस स्क्वेर भी है मोग ताइस स्क्वेर ए साइस स्क्वेर भी और टू टाइमस आई एसा हो गया तो बेटा यह जो एक्स्ट्रा टर्म हो रहा है ना मत्तब इलेक्ट्रॉन डेंसिटी क्या और बढ़ रहा है रांड निकलियस तो बच्चों बांडिंग मोलिक्लोर अर्बिटल में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी क्या होता है बढ़ जाता है तो अगर बढ़ रहा है तो यह हो गया बिटा दूसरे तरीके से आप इसको ऐसे भी दिखा सकते हो अलग पैटन पर जाके क्या दिखा सकते भई यह हमारा एक डा कि साइए का कि इस तरीके से ठीक है ना एक साइए को बता रहा है एक साइब बीक है और जब यह कंबाइन कर जाते हैं ना बिटा यह कुछ ऐसा हो जाते हैं प्रॉबाइबिलिटी फांक्शन आफ ए एंड बी ऐसा और नेट अगर ओवरल आप देखेंगे तो ऐसा हो जाए रहा है कौन सा ब्रिया कि यह इलेक्ट्रॉण डेंसिटी को बता रहा है यह किलियरली दिक्राइब डेंसिटी इंक्रीजेड बस सिंपल है एक दा मैं बहुर्ण रिपीट कर रहा हूं यह बिटा इलेक्ट्रॉण डेंसिटी किसका एक यह बीका यह दोनों कंबाइन हों के इस तरीके से जा रहा गर एसा ना यह ऐसा पाड़ी ऐसा ग्राब बन रहा परनेंसिटी की हाँ रहा है का बस और कुछ निए जो चीज आप देख रहे हो जो सिह स्कृट इसरों सब्साइब देख रहे हो कि एक गर्नि एक लिए और बौन की सेब्सेटेंधिग इस डिल्यूट्र कि क्राइट disrupted फेशें कि यह कहा नहीं है है यह क्राइटेरिया है और यह सिटूइशन है ठीके ना बच्चो जयांतर क्लियर है सभी को सानीयाँ ओके अब आगे चलते हैं कि यह लाप्ट पॉइंट है इसके बारे सारे बच्चे बता दो यह क्लियर है ना सभी को अब में बात है ये बेटा साई बी एमों क्या होता है कि यह कंस्ट्रक्टिव इंटाफेरंस को फॉलो करता है अगर अस्क्वेरिंग बोट साइड कर देंगे साइब इस तरीके से आपने ध्यान रखना है बेटा समझला का तो यह तरीका है अब आगे चलता हूं यहां तक अब आगे बिटा मुझा रहे एंटी इस बॉंडिंग मॉलिकुलर अर्बिटल में सीधी बात है बिटा है फॉर्स्ट कॉइंट यही है इट इस फॉम बाई डिस्ट्रक्टिव इंटर्फेरंस ठीक है इट इस फॉर्म बाई डिस्ट्रक्टिव इंटर्फेरंस और यहां बाईनिंग अटॉमिक और्बिटल मतब जिस अटॉमिक और्बिटल के कॉम्बिनेशन से बनेगा उससे इसका एनर्जी ज्यादा होगा दूसरी बात यह जब आप लिकें ऐसा लिकें बेटा साई ए बी एम ओ साई एंटी बांडिंग मॉलक्लोर अर्बिटल यहां तो इसको आप ऐसे लिखो साई एम ओ और यहां स्टार लगा दो साई एंटी बांडिंग मॉलक्लोर अर्बिटल और यहां साई मॉलक्लोर अर्बिटल का स्टार लगा दो तो यह हो गया तो समझ जाना यह एंटी बांडिंग के बारे में बात कर रहा है यह बात को आप ध्यान रखे यह रिप्रेजेंटेशन है एंटी बांडिंग मोलेकुलर अर्बिटल का एंड यह जो अबेटा इक्वाल टू क्या हो जाएगा साई ए माइनस साई बी अब आप दोनों साइड स्क्वेर इंगर कर देंगे साई स्क्वेर अबमो इसको भी स्क्वेर कर देंगे साई ए माइनस साई बी का स्क्वेर अब जब आप फॉर्मूला लगाओं के बेटा आजाएगा साई ए बी एमो इस इकोल टू साई स्टार एमो इस इकोल टू साई ए का स्क्वेर साई बी का स्क्वेर माइनस तू टाइम साई ए साई बी यह हो गया बेटा हमारा यह जो एंटी बॉंडिंग है एंटी बॉंडिंग है इसमें क्या हो रहा है भी यार बॉंडिंग में क्या हो रहा है आपने देखा बॉंडिंग में इसके अलावा यह वाला एक्स्टा टर्म एड हो गया बच्चो लेकिन वही चीज जब हम एंटी बॉंडिंग में गया है न यह तो इंडिविज्वली एलेक्ट्रॉन डेंसिटी ए का है और एलेक्ट्रॉन डेंसिटी बी का है इसमें हम माइनस कर रहे है क्या तू टाइम साइए एंड साइबी ठीक है तो अब आप यही चीज को देखिए कि जो एंटी बॉंडिंग इलेक्ट्रॉन होता है ना उसमें इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम हो जाएगा कि बॉंडिंग के कॉंप्रेबल मतलब इसका स्टेविटी भी कम होगा और इसका एनर्जी जादा होगा ठीक है तो बिटा इसी चीज को याद रखिएगा कि बॉंडिंग में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ रहा था एंटी बॉंडिंग में कम हो रहा है ना अभी कैसे ब से नीचे जा रहा है कि दूसरा वेव बैटा ऐसा जिसका डिरेक्शन रहा है मतलब यह वेब और यह वेब एक दुसरे से टक्राएगा एक दुसरे को कैंसल करेगा कैंसल करने के बाद फाइनली यह बच गया है ना एड होके इंक्रीज नहीं किया बेटा यहां प्लस का साइ दिया हुआ लग बात है लेकिन आप देखो दो लों डिरेक्शन क्या है अपोजिट है अगर डिरेक्शन आपोजिट है एक दूसरे को माइनस करके नेट ऐसा बचेगा और नहीं तो ऐसा दिया रहेगा कुछ इस तरीके से अगर मानलो डिरेक्शन सेम kaç ले यहां माइनस साइन लगा दिया जाएगा है प्लस साइन और आपोजिट डियरेक्शन है तो भी माइनस होगा क्या तो यह चीज होगे बेटा अब यहां बता दू मैं कि इलेक्ट्रॉन डेंसिटी जो दो निकलिया होंगे उनके बीच में डिक्रीज हो रहा है ठीके और उसके वज़ा से बेटा रिपल्सन होता है ठीके और उसी के वज़ास के होता है कि यह बॉन्ड फार्मेशन को अपोज करेगा कौन एंटी बॉन्डिक मॉलिक्लर अर्बिक्टर यहां का कंसेप्ट है कि इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इन दा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इन दा रिजन बत्वीन तो नूझ मैं scissors बत्वांस्ट्रॉन तो नूझ्टेण टॉन ट्सक्वरं uitपक्ट्रॉन डेंसिटीी इन दार्मेशन दार्मेशन विश थित्रॉन आंक्रश्ट्रॉन प्रॉन जीर्थ का विचिज रिस्पॉंसिबल फोर यह सब इस लेस्ट रिस्पॉंसिबल फोर बॉंड ठीक है समझ रहे हो यह कंसेट होगे अब इसके बाद एक बात और है बिटा कि जो एंटी बॉंडिक मॉलिक्लर और बिटल है इसमें डेफनेटली है कि एक नोड तो पक्का है कि रहेगा ठीक है यह चीज़ा समझ लो कि इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट इन इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट इन अबमो यह कि एक्ट्रेजेंट नबमो डेक्ट्रॉन अबमोyas इलेक्ट्रॉन नबमो เลघर बीपलस स। ट्रैजेंटर इलेक्ट्रॉन विल ओल्वेज है अब इनके पास ऑल्वेज क्या रहेगा नोड रहेगा जैसे बिटा अभी आपको मने बताई दिया कि डिरेक्शन अगर आप उजिट है यह डिस्ट्रक्टिव इंटर्फेरेंस हो जाएगा और दूसरा अगर आप इलेक्ट्रॉन डेंसिटी के तुरू देखना चाहते हो अना साई एबी एमो का वर्सेस आर यह ग्राफ कुछ ऐसा फिर बात हो जाएगा इस पॉइंट बनेट इलेक्ट्रॉन डेंसिटी जीरो है यह क्या रिप्रिजन कर रहा है नूड का एबी एमो में बेटा अलवेज समझ लों कि नूड तो पक्का है बेटा रहेगा ही बीना नूड का एबी एमो ऑर्बिटल एग्जिस्ट नहीं करेगा ठीक है ठीक है तो यहां तक बी एमो एबी एमो कुरा पढ़ा दिये अब आपको बताना है कि इस पॉइंट में आपको दिक्कत बेटा और और आल क्लियर देना मुझे बताओ क्लियर हुआ कि नहीं हुआ यहां पागें बता दी बीएमो एंशन वनका है बीएमो में बर रिविटे अर विए और बीटे हुए है थीकरको चलो में आपको तोड़ा और कुछ कंडिशन यां बताना है कंडिशन ओफ वार्मेशन ओव condition of formation of molecular orbital from atomic orbital condition of formation of molecular orbital from atomic orbital तो ये चीज़े सुन लो क्या condition सबसे पहली बात जो इक दम line है इंपोर्टेंड लाइन ये लाइन ये है कि जब दो atomic orbital आपस में कंबाइन करेंगे तो उनका एनर्जी या तो बेटा सेम रहे है ना या नियरली सेम होना चाहिए अभी भी दो डिफ्रेंट एनर्जी वाले orbital जिनके बीच में एनर्जी का गैप ज़्यादा हो वो आपस में कंबाइन नहीं कर सकते बेटा समझ रहे हो पहला बात ये a combining atomic orbital should have same or नियरली इसे में एनर्जी ठीक है कॉम्बाइणी एटामिक औरबिटल तू डैब सेम और नियरली सेम अनर्जी तो यह चीज हो गया इस जो अव्याम करने वाले जो अव्यामिक और बिटल कंबाइणिंग है है ना उनका एनर्जी सेम होना चाहिए या नियरली सेम बेटा सेम वड़ तब लेंगे जैसे दो सेम आइटम है ए और ए इसके केस में एनर्जी सेम होना चाहिए और अगर दो डिफरेंट आइटम है तो नियरली सेम भी चलेगा नियरली सेम अब इसी कडीन बता दू बटा आप जैसे वानेस से कंबाइन करेगा एक आटम का वनेस दूसरे आटम के वनेस से कंबाइन करेगा तुकि दोनों के अनर्जी या तो सेम होगा या नियरली से कि तोlevant क्ममाइन करेगा आए लेकिन मेरे प्यारे बच्चो कभी भी ज वनेस और्बिटल obs掉 से कंबाइन ह कि नहीं करेगा मतलब से कौई भी मॉलेक्लर बटन से नहीं बनेगा को दूसरी बात यह है कभी भीटर तो पी से कंबाइन नहीं करेगा इस kept तू एस टूपी से कम्माइन निकरेगा नेचर भी बेटा सेम होना चाहिए ठीक है समझ रहे हो तो वही चीज़ अब यहां बता दूं कि बहुत है कि बहुत है कि पॉर मोमो अटॉमिक अटॉमिक एनर्जी विल भी सेम दूमिक बेण विल बेण रवी सेम और नंढर्जी बीज़ेखं पलो है्टॉमिक आ गेडर नर्जी अनर्जी गेडर अटॉमिक स्लाइटली डिफ्रेंट तो यह चीज है कि जो हो में टॉमिक है ना उसमें एनर्जी से में लेकिन हेट्रो आटॉमिक अगर हम बात करें तो एनर्जी स्लाइटली डिफ्रेंट हैं तो यह हो गया हमारा केस और कंडिसन है अनरजी से और जो है उसमें एनर्जी स्लाइटली डिफ्रेंट है तो यह चीज आपने रहान रखना है कैसे यहां-स जैसे महले नाइट्रो जो अक्सिजन कम्बाइन कर रहे हैं तो नाइट्रोजन का वनेस ऑक्सिजन के वनेस से कंबाइन करेंगे लेकिन यह दोनों डिफरेंट एटम के और बिटल जब हो जाएंगे ना तो एनरजी इनका अलग अलग हो जाएगा ठीक है इसलिए पर उमीद करता हूं आप तो यह समझ गया है अगर कंबाइन करेगा तो से किसे का जया से आश्या किसी और सल्ट करेगा यह दुने कि का यह दोनीकích करेंने मेरे प्यारे बच्चों कि कुक तूपी से कंबाइन करेंगे अजुसमें मेंचन करना पड़ेगा कभी भी टूपी एक्स टूपी वाई या तो टूपी जेड के साथ कंबाइन नहीं करेगा नेचर बिल्कुल सेम होना चाहिए टूपी एक्स टूपी एक्स से ही कंबाइन करेगा बेटा टूपी वाई टूपी वाई से ही कंबाइन करेगा और टूपी जेड टूपी जेड से ही कंबाइन करेगा समझ रहे हो क्या यह बात आप द्यान रखना टूपी एक्स टूपी एक्स से करेगा टूपी वाई टूपी वाई से टूपी जेड टूपी जेड से ठीक है यह हो गया बेटा मारा concept आप ऐसी बात समझ लो कि कभी भी PX जो है PY से overlapping नहीं करता था जीरो overlapping हो जाता था बस वैसे ही PX PY से combine करेगा नहीं PY PZ से भी combine नहीं करेगा और PX PZ से भी combine नहीं करेगा तो जिनके बीच में overlapping होता था उनीके बीच में यहां combination होगा समझ ले बात बेटा तो यह चीज हो गया हमारा अब यहां मैं आपको बता दूँ तो बेटा एक concept समझ लो कि जैसे 1S 1S combine करेगा 2S 2S combine करेगा 2PX 2PX combine करेगा 2PY 2PY combine करेगा 2PZ और 2PZ combine करेगा तो बेटा मेरी बात को जड़ा गौर से सुनना गौर से गौर से कि बेटे जितने atomic orbital combine करते हैं उतना ही क्या बनेगा molecular orbital यह दो combine कर रहे हैं इधर दो molecular orbital बनेगा चीक है ना एक बनेगा ABMO और दूसरा बनेगा बेटा BMO और दूसरा बनेगा यहां देखिए यह भी दो combine कर रहे हैं यहां भी दो बनेगा ABMO BMO बेटा BMO के energy कम ABMO के energy जाद है यहां भी वैसी बेटा दो बनेगा एक BMO दूसरा ABMO और हर जगा ABMO के energy जाद है यहां भी बेटा दो बनेगा एक बन गया ABMO और दूसरा बन गया बेटा BMO बेटा यहां भी दो बनेगा एसा बना दो ABMO और BMO अब देखिए यहां से दो और बनेगा किया तू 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 पोर तू सिक्स तू एट और तू तेन आपने टोटल टेन ऑर्बिटल का यूज कर रखा है इदर ऑर्बिटल भी बन रहा है कितना वन तू तू त्री पोर फाइब शीक्स सेवन एट नाइन तेन तू जैसे टेन अटमिक ऑर्बिटल कंबाइन कर रहे टोटल उस कॉम्बिनेशन से एन बन रहा है क्या पांच हमारा बी एमो है वान टू त्री पोर फाइब और आपको हमने क्या बोला था कि टोटल हमको टेन ऑर्बिटल के कुझवाइन लिए से सीकी शीक बारे मेंस इतना ही ऑर्बिटल के बारे में पढ़ने की जरूराथ नहीं है ठीके ना यह बात आप द्यान रख गए इस सब्सक्राइब को अब द्यान रखें भी के बच्चों इस प्रेटेरिया को अब द्यान रखें बस यह हो गया अब बैटा एक बात मैं बता दू कि सर इसमें सिग्मा और पाई कौन बनाएगा तो मेरे प्यारे बच्चों उसके लिए आप फ्री हो आपको सेलेट करना पड़े इंटर्थ एकसीज और जो सब्सक्राइब ग्मश्यमा तैक्थ अब बाता अगर हमने आए एएए एह यह इए एन एक्स ले लिया तो बताईए यह 1s 1s combination कैसा देगा sigma type का या पाई टाइप का give me answer please my dear student 1s 1s में अगर I and a x ले लिया तो ये कैसा देगा sigma या पाई देगा सिग्मा या पाई देगा बेटा वेरे गुड श्रीडाम देवी बहुत बढ़िया साइना बहुत बढ़िया सभी का बढ़िया बेटा बिल्कुल सुनो क्यूंकि एस बेटा नॉन डारेक्शनल होता है यह कहीं भी जाएगा तो एक्सियल कॉंबिनेशन ही करेगा तो श्र्थ पूछो हम को इसको इस बार माइडिया नहीं बिटा लेकिन आप आओ गया है यह सिग्मा उसमें एक होग्या सिग्मा बीएम हो और एक होग्या सिग्मा एबी एपम्म और समझेयो अब अब बिटा जो एबी ए मोगा न उसमें चार लगा दो तो गया सिगमा बॉंडिक सिगमा एंटी बॉंड मेरे प्यारे बच्चों अब यह बताओ कि यहां पर कौन सा बनेगा तूरेस्ट वेस्ट कॉंबिनीशन से भी कौन सा बनेगा सिगमा बनेगा या फटा-फट बहुत ज ये भी सिगमा बेटा ये सिगमा में बॉंडिंग और सिगमा में अंतीबॉंडिंक तो चार लगा देंगे वेरी डार या अब इसार देखो बेटा इन तीनों में जरा दिमार के बताए ओसमें से कौन सिगमा देगा बोलो बच्चो और बच्चो बोलो सिग्मा वेरी गूड और वेटा यह कैसा देगा तूपी वाई और टूपी जैड कैसा देगा वेरी गूड बेटा यहां से मिल गया सिग्मा सिग्मा और पाई और पाई अच्छा बेटा हमने कुछ नहीं करा मुझे बताओ कि अगर हमने आइने वाई ले लिया आइने वाई ले ले लिया तो यह यह न्युन इस सीग्मा देगा यह पाई देगा कि यांसर बडल करते जो फता हर रप्लाई करते जो अगर आई इन वाई ले लिए ताभी आरश ऱ्या और यह टेंटा नहीं करेगा थिक हैना요 कि देवासी सापका तो कोश्चन अलगे बेटा अब या बॉंड तो हम बना ही रहे यार सर टू पी वाई पाई बॉंड ही क्यों देगा यार पाई बॉंड और बॉंड हम पड़ा रहे पाई और बिटल पड़ा रहे ना बेटा आपको बताया होना कि जो एक्सियल ओबर लैप होता था कौन सा बॉंड देता था सिग्मा बॉंड देता था साइडवाज ओबर लैपिन से कौन सा बॉंड देता था पाई बॉंड देता था तो अगर हम आई एन एक्स लिए हैं तो एक्सिस पे कॉंबिनेशन कौन करेगा पी एक्सिस पे और पी वाई पी वाई कहां अबोब और फिजट फिजट कहां करें अबोब और जब बनाता था तो पाई और जब और बनाएगा तो पाई और बस लेकिन अगर आप आई एन्य ले लोगे तो तुएज तुएज भी सिगमा देगा लेकिन बेटा अब यह जो टूपी एक्स है ना यह σिगमा नहीं देगा और यह 2PY 2PY यह पाई नहीं देगा यह अब क्या देगा बेटा सिगमा और यह देगा पाई क्योंकि अगर IA ने आपने Y ले लिया तो बेटा एक्सिस के उपर पॉंबिनेशन होगा किसका तू-PY और 2PY कa और इससे कौन सा बन गया सिगमा बन गया लेकिन अगर आपने आई वूंब liya तो मैं कुछ नहीं बोलूगा आप बताते जाओ यह सिगमा देगा सबर यह सीगमा देगा येस और येस और नो येस कुरवी वह में लगर ता बिल्कुल फॉर्म बर तरा रहा आपका सईबाद यह बताओ ये जो टूएस्टूएस कंबिनेशन आई रहा है ये इन जड़ पर यह सिगमा देगा या पाई देगा बीटा सिगमा देगा या पाई बालोब बालिकर हो सिगमा वेरे गुड पिर्वी का फ्रॉम्बर करार है भी सजोब आगे देखिए अगर आए और तो यह सिग्मा देगा यह पाई देगा बीटा रेकोड बालक में बालिक हों और यह यह तो पीड कैसा देगा जिगमाएफ फाई पाई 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 आप अब इज़र देखो 2PZ 2PZ जो है यह सिगमा देगा या पाई देगा बेटा यह कैसा देगा तो यह सिगमा देगा ठीक है तो यह बात है यह इसको याद रखो और बता दू बेटा कि यह तो मैंने आपको यह तो मैंने आपको पूरा चीज जो है विजूलाइज करा दिया पर बुक वाले इतना नहीं बताते बेटा वो सीधा सीधा लिग देते हैं उनका काम खतम पर मैं आपको बता रहो कि मेरे बच्चों को दिक्कत ना हो कोई चीज में कोई प्रॉब्लम नहीं होने चाहिए तो म बात और इस कंडिशन को जड़ा गौर से समझीएगा कि अटॉमिक और बिटल जो कंबाइन करते हैं आपको बता दिया है तो बताओ आप अपने मर्जी से आई एने किसको लोग कोई भी अप सेक्सिस मेंशन करके नहीं दिया है तो आपकी सेक्सिस को आई एने लेना चाहते हो अपनी मर्जी से अपनी मर्जी से बिटा मर्जी से आरे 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 आ जेडलो बेटा जेडलो अच्छा आप एक्स भी लोगे वाई भी लोगे तो कोई दिक्कत नहीं है लेकिन किताब वालों ने आई एने जेड को लेके चला तो हम लोग भी आई ने अपने मर्जी से जड़ लेंगे लेकिन अगर आपने एक्स ले लिया तो कोई गड़बर वाली बात नहीं है वो भी राइट है बिटा आई ने एक्स भी राइट है लेकिन मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूं कि आई ने एक्स नहीं लेके हम क्या ले रहे बिटा जेड ले रहे ठीक है तो यह चीज आप द्यार नगे आई एने जो हम यहाँ ले रहे यह जेड ले रहे ठीक है ना तो यहाँ पर कंसेप्ट द्यार नगेगा कि कब आई नहीं आपके उर्बिटल सुड़ा थर्व और आई ने वूट है ने तो यहाँ था ने तो यहाँ ने वाफ़ है ने आई यहाँ स्किमादबेटापकी कंभाइनिंग अटोमिक अर्बिटल शुद अटो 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 अटोमिटल शुद कंभाइन effectively to form strong bond effectively to form a strong bond yes तो यह चीज हो गया अब अब बेटा आगे बढ़ते हैं बेके करके बताता हूं टाइप आप एमो भी तो सब समझा दी एक साथ टाइप आप एमो इतना बार बताऊंगा ना याद करा दूंगा बेटा बूलनेगा कोई मौका ही नहीं छोड़ेंगे कि फॉर्स्ट गाँ बेटा था सिग्मा हुए मॉलक्यूलर आप एक सिग्मा मॉली क्यूलर औरुविटल थी का है आप रिक्टा सीमा जो है कि मॉली क्यूलर कैसे बनेगा ने कंबाइन कर दुए कि combining atomic orbital along internuclear axis okay internuclear axis I-N-A joy I-N-A joy I-N-A joy I-N-A joy यह क्या होगे बिटा यहां का Z axis ठीक है ना यह हमने ले लिए अपनी मर्जी से अब यहां आप देखो यहां में केस्ट और बिटाल ले रहे जाए यहां केइप जाए यहां केंवे लो जाएं कि आप देखर और देखर यह भी एस ओर्बिटल है ठीक है अब बात यहां सुर्दो कि अभी हम यहां करा रहे कंस्ट्रुक्टिव इंटर्फेरेंस यह करवारे कंस्ट्रुक्टिव इंटर्फेरेंस समझ लो कि यहां साइन प्लस रहेगा यहां प्लस इस तरी के सब और यह दोनों जब कंबाइन करेंगे यह वाला जो एक्सिस है नहीं कौन्स होगे अज्जेट एक्सिस एक दूसरी तरह प्रोच करेंगे जा रहा है और बैटा जो सिच्वेशन वनेस के लिए होगा न कि वाई टूस के लिए अगर यह वनेस है तो यह भी वनेस यह द्यान रखें अगर यह टूस है तो यह भी टूस यह द्यान रखें अब यह कंबाइन करने के बाद कुछ इस तरीके से कंबर्ट हो जाता है चीक है कुछ ऐसा कंबर्ट हो जाता है तो यह जो है यह सिग्मा टाइप का मॉलिक्लर अर्बिटल है अब इसका नाम क्या होगा अगर यह वनेस और यह वनेस है इससे इसका नाम जाएगा सिग्मा कि वनेस बिटा यह बॉंडिंग मॉलिक्लर अर्बिटल है कि यह कोई नोड भी नहीं यह यहां पर ठीक है और यह कंस्ट्रक्टिव इंटर्फेरेंस से बन रहे हैं और अगर बिटा टुएस टुएस कंबिनेशन से बनेगा यह हो जाएगा सिग्मा टुएस तुएस अग्धा याद रखना कि सिग्मा मैक्सिमाम दो एक्टरॉन रख सकता है कि सिग्मा टुएस है सिग्मा टुएस में क्या डिफेरेंस आप साइज होगा ना वाज़ा होगा सिग्मा वन एस के साइज से यह चीज आप द्यार रखना तो यहां तक हमने बेटा बता दिया अब आज की लेक्चर हम यहीं ओवर करते हैं इसके बाद हम नेक्स लेक्चर में कल पढ़ाएंगे पर मेरा रिक्वेस्ट आप लोगों से कि प्रीवियस अगर कोई लेक्चर रिम में पूरी चीज रिवाइज कराऊंगा एमोटी का कोई टैंचा माली बात नहीं अगर पीछे का छूट भी गया है कोई मसला नहीं हो लेकिन आप लेकिन कल कॉन कॉन आ रहे हो बच्चों तुम लोग में से सारे आ रहे हो क्या ओके बबाए अब्रीवर कॉन कॉन आ रहे हो सारे आ रहे हो सारे के सारे आ रहे हो बिट्टा झाल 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 झाल